Hi friends, welcome to Mybasickitchen. मैं बना रही हूँ मालपुए बिना किसी चाशनी के, बिना खोए के। तो आइए देखिए इस रेसिपी को, फटाफट से बनाते हैं मालपुए। तो सबसे पहले लेंगे तीन चौथाई कप सूजी। जी हाँ, ये पतली वाली सूजी है, ये रवा नहीं है। अगर आपके पास मोटी सूजी हो तो उसे एक बार मिक्सर ग्राइंडर में थोड़ा सा चला लीजिए, ग्राइंड कर लीजिए और पतली करके फिर यूज़ कीजिए। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी एक चौथाई कप मैदा और फिर हम इसमें डालेंगे आधा कप प्लस एक बड़ी चम्मच बूरा यानी कि पाउडर्ड शुगर। और फिर मैंने लिया है ये दूध, ये रूम टेम्परेचर पे दूध है। इसको मिक्स करके हम एक बैटर तैयार करेंगे, थिक बैटर तैयार करेंगे, थिक घोल तैयार करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। तो मैंने अभी कम से कम दो तिहाई के करीब दूध डाल दिया है और बैटर कुछ इस तरीके का बन गया है, एकदम थिक गाढ़ा बैटर है ये। अब मैं इसमें डालूंगी हरी इलायची का पाउडर। जो हरी इलायची होती है उसे आप कूट लीजिए और उसका पाउडर बना के इसमें डाल दीजिए। फिर मैंने डाली है एक बड़ी चम्मच सौंफ, ये मोटी वाली सौंफ है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है मालपुए में। ये देखिए एकदम गाढ़ा गाढ़ा घोल हमारा तैयार है। अब दोस्तों इसमें जाएगा मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है घिसा हुआ पनीर या फिर क्रम्बल्ड पनीर। अच्छे से आप पनीर को जो है मैश कर लीजिए और फिर इसमें डालिए। और पनीर डालने के बाद आप देखेंगे कि घोल हमारा गाढ़ा हो जाता है। तो थोड़ा सा और दूध डाल के जो घोल की या बैटर की जो कंसिस्टेंसी है उसे आप अपने हिसाब से रख लीजिए। हमें ज़्यादा पतला नहीं, थोड़ा गाढ़ा ही चाहिए ये घोल। और एक बार जब ये सब मिक्स हो जाए तो फिर आप इसको थोड़ी देर के लिए 10 से 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए रख दीजिए। तो देखिए 10 मिनट के बाद हम बैटर को चेक करते हैं, ये काफ़ी गाढ़ा है, ये देखिए। तो हम इसमें मिलाएंगे हमारा दूध जो बचा हुआ था। तो आप एक एक चम्मच करके या दो दो चम्मच करके इसमें धीरे धीरे करके दूध ऐड करते जाइए। बहुत ज़्यादा एक बार एकदम से मत डालिएगा, नहीं तो ये घोल जो है एकदम पतला हो जाएगा और फिर आपको malpua बनाने में बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए बिल्कुल सही कंसिस्टेंसी का बैटर एकदम तैयार है। और इसके लिए मुझे लगभग पूरा कप ही दूध लग गया है, सिर्फ तीन बड़ी चम्मच दूध बचा है। तो दोस्तों इस तरीके से अब हम इसे फ्राई करना स्टार्ट करेंगे गरम तेल में। ये मीडियम हाई आंच पे तले जाते हैं और आप कोशिश करें कि कोई फ्लैट पैन या कोई बर्तन लें जिसमें आप इन्हें तलें और बहुत ज़्यादा बैटर मत डालें, बस एक एक करछी बैटर एक एक malpua के लिए सफिशेंट है। ये देखिए थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि ये फूलने लग गए हैं। जी हाँ, ये फूलते हैं, बहुत अच्छे बनते हैं, बहुत नरम और बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। और अब धीरे से आप इनको पलट देंगे।
इसी तरीके से आप ऑयल ऊपर स्प्लैश करते जाएंगे और जैसे ही आपको लगेगा कि हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर ऊपर आने लगा है तो आप इसे पलट कर सेक लेंगे। ये देखिए कैसे बॉल की तरह ये ऊपर तैरने लग गए हैं, है ना। तो इसका मतलब ये लगभग एक तरफ से सिक चुके हैं। तो अब बारी है इन्हें पलटने की। ये देखिए इस तरीके से। आप चाहें तो इसे हल्के सुनहरे रंग पे छोड़ सकते हैं या चाहें तो जैसे मैंने हल्का सा डार्क सुनहरा रंग किया है वैसे रख सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करते जाइए। अब देखिए दोस्तों ये बिल्कुल बनके तैयार हैं, एकदम नर्म नर्म टेस्टी से मालपुए। इन्हें हम सर्व करेंगे अब। ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितने टेस्टी और कितने सॉफ्ट बनते हैं। ये देखिए, और सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये फूलते भी हैं, तो अंदर से देखिए कैसे बनते हैं, एकदम पूड़ी के जैसे बनते हैं ये मालपुए। और दोस्तों ये खाने में आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे, झटपट से बन जाते हैं। तो होली पे इन्हें ज़रूर बनाएं। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैंने होली की बहुत सारी डिशेज़ अपने चैनल पर शेयर कर दी हैं, जाइए और एक बार चेक कीजिए चैनल। हाँ दोस्तों, एक और इम्पॉर्टेंट बात, आप कोई भी रेसिपी अगर मुझसे बनवाना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और मुझे बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और एक मिनट, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, बाय बाय।